हेलो फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का मेरे चैनल पे एक पार फिर से और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सेयर करूंगी कली वाले लहेंगे की कटिंग एंड इस्टेजिंग तो यह हमारा है वो फेवरिक है इसके उपर हमारे गोटे का काम है और पूरे ही फेवरिक प पीच में आएगी तो कलिया है वो अच्छी नहीं लगेगी तो दोनों तरप से मैं इसको निकाल लेती हूं पहले और यह हमारा तीन मीटर फेवरिक है तो इस तरह से हमने डबल फोल्ट करके और बिच्छा लिया है तीन बागू में यह तीन पर्थ है हमारी डबल डबल और यह देख लीजी इस तरह से और इसकी लंबाई है हमारे लहंगे की वो होगी 40 सिंची और जो फेवरिक है इसकी लंबाई है हमारी 39 प्लस हाफ जहने 45 सिंची तो यह हमारी हमारी पूरी-पूरी ही होगी है और पृर हम इसमें से कलिया निकालेंगे तो हमारे 15 कलिया होगी और कमर होगी हमारी 45 के सट्रा भी स्केटी निकालेंगे उतला में नािचे से कयfill होगी तो पृपर से एक सब्सक्रादेगे निकालेंगे इस तरह से वो नीचे से जितना भी फेर होगा वो हम कर लेंगे जितना फेर होगा उतना उपर से हमें चार इंची की कली लेनी है एक कली हमारी चार इंची की होगी वो पंदरा कलियां होगी टोटल इस तरह से तो यहां से हम इस तरह से तिर्छा निशान लगा ल बारा के लिए हो गई वो हो गई और तीन के हत्व ये हो गई तो टोटल हो गई पंद्रा के लिए और युग हमारा शाइद से जेरnovर निकाला तो शाइड वाला कपड़ा जिस पे व्रक नहीं था उसका हम लगा लेंगे बैल्ट तो हमारा जो लेंगा है वो पूरा-पूरा बन जाएगा तीन मिट्र में तो हमने यहां पर निशान लगा लें और अब हम कर लेते हैं इसकी कटिंग तो यह देखिए इस तरह से लेंगे की कटिंग है हो चुके है और नीचे से भी हमने जहां से तिर्चा है वो कट करके सीधा कर लिया है और यह पूरा लेंगा है वो कट चुका है यह देखिए इस तरह से और अभी हम करेंगे इसकी स्टेचिंग स्टेचिंग करने के लिए हमने पहले सबसे पहले यह देखिए यह कलिया है हमारी और सबसे पहले हम दो-दो कलिया जोड़ेंगे तो सारी कलिया हम जोड लेंगे इस तरह से आदा इंशी का मार्जन देते हुए तो कलिया पहले हम उपर से ही जोइंट करेंगे सबसे पहले और इस तरह से हम पूरी कलिया जोड लेंगे तो पूरी कलिया हम इसी तरह से जोड लेंगे और यह हमारी पूरी कलिया जोड गए है और नीचे से छोटी बड़ी कलिया है उसको कट करके हम निकाल देंगे और यह है हमारा पेटी कोट जो मेरा पहले चाड़ी थी उसका पेटी कोट है तो इसको मैं काम में ले लूँगी क्योंकि लेंगा भी मेरा ही है खुद का ही तो ये पेटिकोट है पुराना तो ये मैं लाइनिंग की रूप में लगा लूँगी अंदर तो ये अंदर चुबेगा नहीं तो इसको मैंने उपर से खोल लिया है और इसको इस तरह से अटेज कर लेंगे दोनों को एक साथ में और फिर लगा देंगे हम वैल्ट उपर का इस तरह से अटेज करके फिर वैल्ट लगाएंगे और नीचे से हम पेपर पेस्टिक देखे और फोल्ड कर देंगे ये देखे इस तरह सटेज कर दिया है और नीचे से भी हम पेपर पेस्टिक लगा के फोल्ड कर देंगे और ये हमारा है वो लेहंगा बन के रेडी हो गया है ये देखे बहुत ही ज्यादा फिनिशिंग आई है इसमें ये देखे बहुत अच्छा बना है और उपर से जो बेल्ट लगाया वो मैंने प्लेन लगाया है क्योंकि इसमें वरक है जरी का तो वो अंदर की तरफ चुबे ना इसलिए मैंने प्लेन ही लगा लिया है आप है वो वरक का भी लगा सकते हो और बहुत ही सुन्दर लग रहे है यदि मेरा ये वीडियो आपको फसंद आया है या अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल वर लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा धन्यवाद